Hello guys, welcome back. इससे पहले वाले वीडियो मैंने आप लोगों की को बताया कि disease कैसे टाइम के हर अलग अलग सीज़न में कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। फिर बताया कि disease place to place हर अलग अलग प्लेस पे कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। ओके, कि कोई disease जो है वो किसी पार्टिकुलर प्लेस में ज़्यादा होता है और बाकी जगह पे कम होता है, तो उस पार्टिकुलर प्लेस पे वो क्या बोलते हैं कि वो disease जो है वो डिस्ट्रीब्यूटेड है। ठीक है, तो अब बात करते हैं कुछ और disease के बारे में कि क्या ये प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन शो करते हैं या नहीं शो करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ओके, और अगर कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं कुछ डिजीज़ेज़ और जो शो करते हैं, यानी कुछ रेस्पिरेटरी disease हैं और फिर कुछ डायरियल disease हैं, इनके बारे में देख लेते हैं। तो जैसे देखते हैं सबसे पहले मिजिल्स और चिकन पॉक्स। तो क्या मिजिल्स और चिकन पॉक्स जो हैं वो रेस्पिरेटरी disease हुए हैं तो वो प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन शो करते हैं? तो नहीं, क्योंकि इंडिया में पूरी जगह पे हर जगह एयर क्वालिटी लगभग सेम है। ओके, और इसीलिए पूरी disease में मिजिल्स कहीं भी हो सकता है। बच्चे को जो है इंडिया में मिजिल्स की वैक्सीन नाइन मंथ की ही एज पे पूरी इंडिया में मिलती है। ओके, अब देखते हैं कि तो ये दोनों मिजिल्स और चिकन पॉक्स ये दोनों रेस्पिरेटरी disease हैं और ये दोनों प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन नहीं शो करते हैं। ओके, इसी तरह से देखते हैं आप टाइफाइड कोलेरा। टाइफाइड कोलेरा जो है वो फीको ओरल डायरियल diseases हैं। तो पूरे देश में वाटर की क्वालिटी भी लगभग सेम है, तो टाइफाइड और कोलेरा जो है या फिर बाकी अदर कोई भी डायरियल disease में उतने ही केस मिलेंगे थ्रू आउट इंडिया, मीन्स हर जगह लगभग सेम केसेस मिलेंगे। ये कोई प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एग्जाम्पल नहीं हो सकता है। फिर देखते हैं टाइफाइड कोलेरा तो नहीं है। उसके बाद देखते हैं डेंगू। तो क्या डेंगू प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन दिखाता है? तो हाँ, डेंगू में सबसे ज़्यादा केसेस जो देखने को मिलते हैं वो कहाँ देखने को मिलते हैं? नॉर्थ इंडिया में। वैसे तो और भी कई से स्टेट में मिलते हैं, जैसे कि केरला में मिलते हैं, गुजरात में, वेस्ट बंगाल में, इन सब जगह पे डेंगू के केस देखने को मिलते हैं। लेकिन डेंगू के सबसे ज़्यादा केस जो मिलते हैं वो दिल्ली में मिलते हैं। इसके अलावा पंजाब में, हरियाणा और हिमाचल से भी मिलते हैं। इसीलिए अगर कोई दूसरे स्टेट से भी है तो उसे डेंगू हो सकता है, लेकिन अगर वह नॉर्थ इंडिया से है तो उसे डेंगू होने के चांसेस ज़्यादा है। मीन्स दूसरी जगह भी डेंगू होता है, लेकिन नॉर्थ इंडिया साइड में डेंगू के रिस्क फैक्टर ज़्यादा है। ओके, अब देखते हैं प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन में एक ही टॉपिक है जो हमें पता होना चाहिए, एक टॉपिक है जो हमें पता होना चाहिए, न्यू डिजीजेस। ठीक है, तो प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन में न्यू diseases को हम कैसे देखते हैं, कौन कौन सी न्यू disease हैं जो आती हैं, इनके बारे में हम डिटेल में जानेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कौन कौन सी हैं। एच वन एन वन है जिसको स्वाइन फ्लू भी बोलते हैं, Congo fever, लीची virus, Ebola virus, Zika virus, Plasmodium ovale, Nipah virus, West Nile fever, ये सारे क्या हैं, न्यू disease हैं। तो आइए सबसे पहले हम देखते हैं epidemiology से आपको एक चीज़ समझने की ज़रूरत है कि जो मेन न्यू disease हैं, सबसे पहले देख लेते हैं इसको, इबोला और जीका वायरस को। ठीक है, इबोला और जीका वायरस को देखते हैं तो अभी तक इंडिया की पॉपुलेशन लगभग कितनी है? 140 करोड़ है। तो कोई भी नई disease इतनी जल्दी एक साथ इतने सारे पॉपुलेशन को अफेक्ट नहीं कर सकती है, ठीक है। तो हमें नई disease को, जब भी कोई भी नई disease स्टार्ट होगी तो कहाँ से स्टार्ट होगी? कोई भी छोटे शहर से स्टार्ट होगी और धीरे धीरे बाकी जगहों पर स्प्रीड होगी। ओके, फिर ये अपना असर जो है दूसरे बाकी जगह पे दिखाएंगे, लेकिन पहले जहाँ स्टार्ट होंगी तो वहीं पे वो प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन ही शो करेंगी ना। Then we will say that new disease are very good example of place distribution. Okay, अब इन सबको एक एक करके देखते हैं कि कैसे कौन सा disease कहाँ प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन शो करता है या नहीं शो करता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं एच वन एन वन। किसको देखते हैं? H one N one swine flu को। तो स्वाइन फ्लू जो होता है ये कहीं भी हो सकता है, लेकिन इसके सबसे ज़्यादा केसेस कहाँ देखने को मिलते हैं? मेट्रो सिटीज़ में देखने को मिलते हैं। ओके, स्वाइन फ्लू के सबसे ज़्यादा केस पुणे में रिपोर्ट हुए हैं अभी तक। पुणे के अलावा दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद, चेन्नई, त्रिवेंद्रम और कोचिन में भी इन्हीं सात आठ जो मेट्रो सिटीज़ हैं इनमें ज़्यादा रिपोर्टेड हैं। आखिर क्यों इन सात आठ मेट्रो सिटीज़ में ये जो है H one N one swine flu के केसेस ज़्यादा हैं, बाकी सिटीज़ में क्यों नहीं है? इसका क्या रीज़न है? क्या आपने कभी सोचा है कि मेट्रो सिटीज़ में एच वन एन वन के केसेस ज़्यादा क्यों मिलते हैं? तो स्वाइन फ्लू ना एक नई disease है जो कि ज़्यादातर स्प्रीड हो रही है इंटरनेशनल ट्रैवल की वजह से। तो जहाँ जहाँ से हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट का ये जहाँ जहाँ हमारे इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं वहाँ ही मैक्सिमम चांसेस होते हैं इसके ट्रांसमिशन के। ओके, स्वाइन फ्लू तो आप इंडिया के किसी छोटे गांव में भी रहें तो वहाँ पे भी हो सकता है आपको स्वाइन फ्लू, लेकिन अगर मेट्रो सिटीज़ में है तो इसके रिस्क ज़्यादा हो जाते हैं। और अगर आप इंटरनेशनल फ्लाइट से ट्रैवल करते हैं तो स्वाइन फ्लू होने के चांसेस और भी ज़्यादा हाई हो जाएंगे। ओके, तो इंटरनेशनल एयर ट्रैवल जो है वो स्वाइन फ्लू स्प्रेड करने का सबसे इम्पॉर्टेंट रीज़न है। और स्वाइन फ्लू के जैसे ही इंडिया में एक disease है ट्यूबरकुलोसिस, आप तो आपको तो पता ही होगा ट्यूबरकुलोसिस के बारे में। तो ये लगभग दोनों का कैरेक्टर सेम है, लेकिन फिर भी टीबी जो है वो प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन शो करता है कि नहीं? तो टीबी प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन शो नहीं करता है। क्यों? क्योंकि टीबी के केसेस तो इंडिया में हर जगह मिलेंगे, लेकिन स्वाइन फ्लू क्या है, एक नई disease है और इसको अभी पूरी इंडिया में स्प्रेड करने में दस पंद्रह साल लग सकते हैं। तो तब तक ये प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एग्जाम्पल है जब तक ये न्यू disease है। ओके, जब स्प्रेड कर जाएगा तो फिर ये प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एग्जाम्पल नहीं रहेगा। अब बात करते हैं हम सेकेंड नंबर कॉन्गो फीवर की। कॉन्गो फीवर जो है जो यूजुअली अफ्रीका में होती है, लेकिन अब इंडिया में भी इसके केस जो हैं वो गुजरात में और दिल्ली में रिपोर्टेड हुए हैं, इसलिए यह भी एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल है। ये ट्रांसमिट कैसे होता है कॉन्गो फीवर? तो कॉन्गो फीवर एक वेक्टर बॉर्न disease है। इसके वेक्टर जो पहले अफ्रीका में होता था लेकिन अब इंडिया में भी हो रहा है, जो कि इसका वेक्टर का नाम है हार्टिक। और हार्टिक का कौन सा एजेंट है? तो हार्टिक में जो है उसका स्पीसीज है उसका नाम है हाइलोमा स्पीसीज। ओके, और इसका कॉजेटिव एजेंट जो है वो होता है nairovirus, N E I R O, nairovirus.
नाइरो वायरस है इसका पॉजिटिव एजेंट। अब बात करते हैं कॉन्गो फीवर की इंडिया में ड्रग ऑफ चॉइस क्या है, तो कॉन्गो फीवर की इंडिया में ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो है राइवाविरीन। ओके, अब बात करते हैं हम लीची वायरस के बारे में। तो लीची वायरस जो है ये अभी तक वेस्ट बंगाल के सिलीगुड़ी डिस्ट्रिक्ट में ही मिली है, तो हमें इसका पॉजिटिव एजेंट तो नहीं पता है एपिडेमियोलॉजिकली, लेकिन सिर्फ इतना पता चल पाया है कि अभी तक की मतलब लीची वायरस को अगर लीची को अभी तक एम्प्टी स्टोमक अगर कोई खाता है, वो भी वो भी कोई बच्चा, अगर कोई बच्चा लीची को एम्प्टी स्टोमक खाता है तो इससे उसकी डेथ भी हो सकती है। तो इसका पॉजिटिव एजेंट तो नहीं पता चला है, लेकिन इसके अंडरलाइंग मैकेनिज्म का पता चला है कि अगर लीची को एम्प्टी स्टोमक बच्चों के द्वारा खाया जाता है तो उससे उसकी बॉडी में जो होता है मिथाइल साइक्लोप्रोपाइल ग्लाइसिन का फॉर्मेशन हो जाता है। क्या होता है? मिथाइल साइक्लोप्रोपाइल ग्लाइसिन एमसीजी का फॉर्मेशन होता है, जिसकी वजह से इस एमसीजी की वजह से बॉडी में हाइपोग्लाइसीमिया होता है, मीन्स ग्लूकोज का लेवल कम हो जाता है और उसकी वजह से ही डेथ हो जाती है। अब ये disease सिर्फ वेस्ट बंगाल में ही रेस्ट्रिक्टेड है, इसलिए यह भी एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है। ओके, अब आते हैं इबोला वायरस पे। तो इबोला वायरस जो है इसका आउटब्रेक स्टार्ट हुआ था अफ्रीका में। इबोला वायरस का आउटब्रेक आउटब्रेक कहाँ स्टार्ट हुआ था? अफ्रीका में। और बाई चांस इसका एक केस दिल्ली में इंदिरा गांधी जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वहाँ पे आइडेंटिफाई हुआ और इसे वहीं पे कंट्रोल कर लिया गया। इसलिए सिर्फ सिर्फ दिल्ली में ही पाए जाने की वजह से इबोला वायरस भी प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है। ओके, ये बॉडी फ्लूइड से स्प्रेड करता है। अब बात करते हैं जीका वायरस की। तो यह भी एक अफ्रीकन disease है जिसकी इंडिया में वापसी हुई है। यह disease सिर्फ गुजरात और तमिलनाडु में ही देखने को मिला है, तो यह भी एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का अच्छा एग्जाम्पल है। ओके, जीका वायरस का रूट ऑफ ट्रांसमिशन है Aedes aegypti. Aedes aegypti mosquito ही इसका रूट ऑफ ट्रांसमिशन है। अब हम जानते हैं कि मलेरिया जनरली कितने टाइप के होते हैं? चार टाइप के, आपने पढ़ा होगा पीएम में भी। तो मलेरिया का चार टाइप कौन कौन से है? Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium ovale और प्लाज्मोडियम मलेरिया। तो इसमें से पहले प्लाज्मोडियम ओवेली जो है ना वो इंडिया में नहीं पाया जाता था, लेकिन अब इंडिया में यह इसके भी केस रिपोर्ट होने लगे हैं प्लाज्मोडियम ओवेली के। ये प्लाज्मोडियम ओवेली जो है वो इंडिया में पाया जाने लगा है। तो प्लाज्मोडियम ओवेली का केस जो है वो जनरली इंडिया के फोर मेजर geographical एरिया से स्टार्ट हुआ, गुजरात, वेस्ट बंगाल, दिल्ली और मुंबई से। ओके, इस वक्त तो इस वक्त में ये सिर्फ चार जगहों पे देखने को ज़्यादा मिलता है, तो इसलिए ये प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जांपल माना जा सकता है। अब देखते हैं नीपा वायरस के बारे में बात करते हैं। तो नीपा वायरस जो है वो पहले रिपोर्ट हुआ था वेस्ट बंगाल से और उसके बाद में अब केरला में भी रिपोर्ट हुआ है, इसलिए यह भी प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल है। ओके, और यह स्प्रेड करता है ना contamination contamination of fruit with bat secretion, means fruit with bat secretion, bat ने का जूठा जो फल होता है अगर उसको कोई खा लेता है तो उससे नीपा वायरस का ट्रांसमिशन होता है। ओके, अब देखते हैं सात इंडिया की नई disease को के बाद में, ये जितनी नई disease थी सात थी, तो इनके बाद में देखते हैं एक और नई disease जो 2019-20 में इंडिया में वापस आई है, वो है वेस्ट नाइल फीवर। ठीक है, इसके केसेस जो हैं वो केरला में रिपोर्ट हुए, सबसे पहले केरला में रिपोर्ट हुए हैं। इस disease का वेक्टर जो है उसका नाम है Culex pipiens, Culex P pipiens. Okay, तो इसी तरह से अभी हम पिछले 10-12 साल को देखें तो क्या-क्या नई disease पूरे वर्ल्ड में हुई हैं, अब उसको देखते हैं। अभी तक तो हमने पूरे इंडिया का देखा, अब हम पूरे वर्ल्ड में देखेंगे कि क्या-क्या नई disease हुई हैं और उनका कैसा प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन है, कहाँ पे ज़्यादा है। अब देखते हैं एच वन एन वन। तो एच वन एन वन जिसे कॉमन लैंग्वेज में स्वाइन फ्लू कहते हैं, आपने देखा कि कोई भी disease एक साथ पूरे इंडिया को अफेक्ट नहीं कर सकती, किसी पार्टिकुलर जगह से ही स्टार्ट होकर धीरे धीरे फैलेगी। उसी तरह से कोई भी नई disease एक साथ पूरे वर्ल्ड को भी अफेक्ट नहीं कर सकती है, एक ही जगह से स्टार्ट होगी और हर नई disease ऑटोमेटिक एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन शो करेगी, क्योंकि वो जब स्टार्ट होती है तो किसी पार्टिकुलर जगह पे होती है और उस जगह पे वो ज़्यादा तेज़ी से स्प्रेड करती है। ओके, तो अब देखते हैं तो एच वन एन वन जब स्टार्ट हुई थी 2009 में मैक्सिको में, सबसे पहले 2009 में मैक्सिको में हुई थी और वहाँ से धीरे धीरे स्पीड होकर दुनिया के कई देशों में पहुँच गई, लेकिन आज भी इसके अधिकतर केसेस जो हैं वो साउथ एशिया में ही देखने को मिलते हैं। इसी तरह से है H five N one, H five N one जिसको हम बर्ड फ्लू के नाम से भी जानते हैं, यह स्टार्ट हुआ था 1997 में। 1997 में हांगकांग में स्टार्ट हुआ था, सबसे पहले रिपोर्ट किया गया था और आज भी इसके सबसे ज़्यादा केसेस जो हैं वो साउथ एशिया में ही देखने को मिलते हैं, इसलिए यह भी एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का अच्छा एग्जाम्पल है। अब देखते हैं एच सेवन एन नाइन, ये एक disease है, ये स्टार्ट हुआ था 2013 में, सबसे पहले मिला था इसका केस, और वो भी चाइना में। तो सिर्फ चाइना में होने की वजह से यह भी एक प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है। अब देखते हैं M E R S means Middle East respiratory syndrome. तो यह disease मिली है सिर्फ कुछ मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ में ही, मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ जो कुछ हैं वहीं पे यह disease मिली है। तो आपको याद होगा कि कुछ साल पहले एक disease होती थी सार्स, तो सार्स का ही एक जो सार्स है उसका कॉजेटिव एजेंट है कोरोना वायरस। जैसे जैसे सार्स दुनिया से गायब होता गया उसके जगह उसका वेरिएंट आता गया और वही है सार्स का variant MERS means Middle East respiratory syndrome. तो मिडिल ईस्ट रेस्पिरेटरी सिंड्रोम का भी जो कॉजेटिव एजेंट है वो कोरोना वायरस ही है। ओके, तो दोनों का पॉजिटिव एजेंट सेम है, कोरोना कोरोना वायरस ही है, इसलिए हम मर्स को मर्स कोरोना वायरस भी के नाम से भी जानते हैं। ओके, इसी तरह से अब आते हैं इबोला और जीका वायरस पे। तो इबोला और जीका वायरस का आउटब्रेक जो है वो अफ्रीका से स्टार्ट हुआ था। ओके, और आज भी इन दोनों disease के सबसे ज़्यादा केसेस जो हैं वो अफ्रीका में ही मिलते हैं। तो इसलिए यह भी प्लेस डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल है। और सबसे लास्ट है कोविड नाइन्टीन, जो कि चाइना से तो स्टार्ट हुआ लेकिन अभी पूरे वर्ल्ड में फैल गया है, ये तो एक पैंडेमिक है। ओके, epidemiology का जो तीसरा डिस्ट्रीब्यूशन है वो है हमारा disease का, वो है पर्सन, पर्सन का डिस्ट्रीब्यूशन, मीन्स पर्सन में डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है। तो अब देखते हैं पर्सन में कैसे होता है। पर्सन में दो तरह से डिस्ट्रीब्यूशन होता है, या तो एज के अकॉर्डिंग या फिर सेक्स के अकॉर्डिंग। मीन्स एज के हिसाब से बांटेंगे कि चाइल्ड में, मिडिल एज में और ओल्ड एज में, और सेक्स के अकॉर्डिंग मेल और फीमेल में। ओके, तो देखते हैं सबसे पहले एज के अकॉर्डिंग। तो एज डिस्ट्रीब्यूशन में सबसे पहले देखते हैं पार्टिकुलर एज ग्रुप में कौन-कौन सी disease हो सकती हैं। तो हम देखते हैं क्या, मिजिल्स। तो मिजिल्स जो है वो किनको ज़्यादा होता है, तो सिक्स मंथ से थ्री ईयर के बेबी को सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। ये सारे रेस्पिरेटरी disease हैं, मिजिल्स, मम्प्स, चिकन पॉक्स। तो एच वन एन वन भी है और रूमेटिक फीवर भी है, ठीक है। तो मिजिल्स जो है वो सिक्स मंथ से थ्री ईयर के बेबीज़ को ज़्यादा देखने को मिलता है। सिक्स मंथ से पहले क्यों नहीं मिलता, क्योंकि सिक्स मंथ से पहले जो होता है बेबी के बॉडी में मैटरनल एंटीबॉडीज़ होता है और सिक्स मंथ के बाद जो है मैटरनल एंटीबॉडी ख़त्म होने लगती है, तब चाइल्ड मिजिल्स के लिए ससेप्टिबल हो जाता है। तो इंडिया में मिजिल्स का मेजोरिटी ऑफ केसेस जो है सिक्स मंथ से थ्री ईयर में मिलता है। ऐसा नहीं है कि मिजिल्स बड़े लोगों को नहीं होगा, मिजिल्स ओल्ड एज में भी होता है, लेकिन सबसे ज़्यादा जो केसेस होते हैं वो पीडियाट्रिक वार्ड में आपको देखने को मिलेंगे मिजिल्स के, वो भी सिक्स मंथ से थ्री ईयर के बच्चों को। अब बात करते हैं मम्प्स की। तो mumps can affect any age group, but ये सबसे ज़्यादा जो है वो फाइव से नाइन ईयर के एज में होता है, मतलब स्कूल गोइंग एज जो होता है उस टाइम में ये होता है, ठीक है। मम्स, मम्प्स जो है ना वो क्लोज कांटेक्ट से फैलती है। तो स्कूल गोइंग जो बच्चे होते हैं वो क्या होते हैं कि, अ, क्लासेस में बैठते हैं एक साथ में, तो वही क्लोज कांटेक्ट होता है, इसलिए ये फैलता है। इसी तरह से है चिकन पॉक्स। तो चिकन पॉक्स भी किसी भी ग्रुप में हो सकता है, ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा यह, यह भी फाइव से नाइन ईयर ओल्ड ईयर के बच-, बच्चे में ही देखने को मिला है, मीन्स स्कूल गोइंग एज में देखने को मिलता है। तो mumps and chicken pox both are very good example of age distribution of a disease. अब बात करते हैं एच वन एन वन की। तो एच वन एन वन भी मिजिल्स एंड मम्प्स की तरह ही वायरल disease है, लेकिन यह अभी न्यू disease है और किसी के पास इसके अगेंस्ट में ना इम्यूनिटी नहीं डेवलप है, तो जो भी इसके कांटेक्ट में आता है सबको हो जाता है। तो देयरफॉर Swine flu is not a good example of age distribution, क्योंकि अभी ये सबको हुआ ही नहीं है, किसी को इम्यूनिटी डेवलप नहीं है, तो कह नहीं सकते हैं ना कि ये एज डिस्ट्रीब्यूशन के हिसाब से बच्चों में ज़्यादा कॉमन है या फिर बड़ों में ज़्यादा कॉमन है। ठीक है, अब बात करते हैं हम रूमेटिक फीवर की। तो रूमेटिक फीवर जो होता है इसके भी सबसे ज़्यादा केसेस जो है फाइव टू फिफ्टीन ईयर के एज में देखे गए हैं। अब देखते हैं कुछ पार्टिकुलर कॉमन डायरियल डिजीजेज को, जैसे कि टाइफाइड और कोलेरा। तो टाइफाइड और कोलेरा जो है ये किसी को भी हो सकता है, जैसा कि आप सभी जानते हैं, जो भी कंटामिनेटेड फूड या वाटर कंज्यूम करेगा उसे हो सकता है। तो common diarrhoeal diseases do not show age distribution because water quality is same throughout India. जो भी कंटामिनेटेड होगा उस सभी को हो सकता है। अब देखते हैं रोटा वायरस। तो रोटा वायरस जो होता है सबसे ज़्यादा इसके केसेस दो साल के बच्चों में, दो साल से कम के बच्चों में देखने को मिलता है। Younger infant less than two year, दो साल से कम के बच्चे में देखने को मिलता है। So it is a good example of age distribution. Okay, अब देखते हैं पोलियो, नियोनेटल टेटनस को भी देख लेते हैं। नियोनेटल टेटनस जो होता है, नियोनेट, यहाँ पे बता रहे हैं नियोनेट, नियोनेट मीन्स जीरो से ट्वेंटी एट डेज़ का बच्चा। तो जीरो से अट्ठाईस दिन के जो बेबी होते हैं उनमें होता है नियोनेटल टेटनस। तो ये तो नाम से ही इसका पता चल रहा है कि एज डिस्ट्रीब्यूशन है। बात कर लेते हैं पोलियो की। तो पोलियो के 99% केसेस जो हैं, 99% केसेस जो हैं वो जीरो से फाइव ईयर के एज में होते हैं। इसलिए आपने देखा होगा कि ओपीवी वैक्सीन जो होता है, ओरल पोलियो वायरस का जो वैक्सीन होता है, वो पाँच साल से कम के बच्चे को ही दिया जाता है। ओके, अब देखते हैं कॉमन नॉन कम्युनिकेबल disease, जैसे कि diabetes mellitus, hypertension, coronary heart disease, उसके बाद है कैंसर और कैटरेक्ट, ये सारे को देखते हैं। तो डायबिटीज़ मेलाइटस क्या आपको पता है कि डायबिटीज़ किसी भी एज ग्रुप में हो सकता है, लेकिन आप जब पीडियाट्रिक्स पढ़ोगे तो आप आजकल के आजकल चाइल्डहुड डायबिटीज़ भी देखने को मिलती है। ओके, लेकिन वह उतना ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। मैक्सिमम डायबिटीज़ के केसेस जो हैं वो ओल्ड एज में ही आते हैं, मिडिल एज के बाद आते हैं, आई मीन फोर्टी ईयर से फोर्टी फाइव ईयर के बाद देखने को मिलता है। तो वह भी एज डिस्ट्रीब्यूशन का अच्छा एग्जाम्पल है। अब देखते हैं एच टी एन हाइपरटेंशन को। तो इसका हाइपरटेंशन का भी चांस फोर्टी ईयर्स के बाद ही ज़्यादा देखने को मिलता है, बच्चों में भी मिलता है लेकिन फोर्टी ईयर्स के बाद ज़्यादा कॉमन है, इसलिए यह भी एज डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल है। देखते हैं कोरोनरी हार्ट हार्ट disease. तो इसमें क्या होता है कि इसके मैक्सिमम जो केसेस होते हैं वो फोर्टी ईयर के बाद में ही मिलते हैं। Diabetes mellitus, hypertension, coronary heart disease, ये सारे क्रोनिक नॉन कम्युनिकेबल disease हैं। क्रोनिक भी हैं और नॉन कम्युनिकेबल भी हैं। तो क्रोनिक disease जो होते हैं वो काफ़ी लंबा टाइम लेते हैं ना, तो ये जो लाइफ होता है किसी के भी लाइफ के लेटर पार्ट में ज़्यादा कॉमन होते हैं और इसीलिए ये ओल्ड एज में ज़्यादा कॉमन होते हैं। अब बात कर लेते हैं कैंसर की। तो कैंसर जो होता है यह भी किसी एज ग्रुप में हो सकता है, लेकिन ये एक डिजेनरेटिव चेंज है और क्रोनिक चेंज है तो यह भी जो लाइफ का लेटर पार्ट होता है ना उसमें ज़्यादा देखने को मिलता है, आई मीन आफ्टर फिफ्टी ईयर्स ज़्यादा देखने को मिलता है। अब बात करते हैं कैटरेक्ट की, तो कैटरेक्ट भी एज के साथ में बढ़ता है, तो यह भी फिफ्टी के बाद ज़्यादा देखने को मिलेगा। So even these non communicable diseases are very good example of age distribution of a disease. Okay, अब देखते हैं common age group asked in India. India में कुछ एज ग्रुप हैं, उनको मतलब पूछा जाता है क्वेश्चन में अलग अलग एज ग्रुप को कैसे बांटा गया है, ठीक है। तो डब्ल्यू एच ओ के गाइडलाइन के अकॉर्डिंग भी चाइल्ड किसको कहा जाता है, तो जीरो से एटीन ईयर्स के जो होते हैं जो भी, तो उनको हम चाइल्ड में रखते हैं। ओके, पीडियाट्रिक्स में भी आपने देखा होगा कि जीरो से लेकर फोर्टीन टू सिक्सटीन ईयर के बच्चे वहाँ पे आते हैं। तो इसलिए डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन या फिर आर सी एच प्रोग्राम में जीरो से एटीन वर्ष को चाइल्ड में इंक्लूड किया गया है, जिसकी भी एज इतनी है। अब देखते हैं एडोलोसेंट में, एडोलोसेंट में टेन टू नाइनटीन ईयर को रखा गया है, तो टेन से लेके थर्टीन ईयर को अर्ली एडोलोसेंस बोलते हैं, फोर्टीन से सिक्सटीन को मिड एडोलोसेंस बोलते हैं और सेवनटीन से नाइनटीन को लेट एडोलोसेंस बोलते हैं। ओके, अब देखते हैं रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप क्या है। तो रिप्रोडक्टिव एज ग्रुप मीन्स जिस टाइम में रिप्रोडक्शन हो सकता है, तो ये इसका एज है fifteen to forty nine years. Okay, geriatrics किसे कहते हैं, तो मोर देन सिक्सटी ईयर के जो हैं उनको जेरियाट्रिक्स बोलते हैं, मीन्स ओल्ड एज सिक्सटी ईयर से ज़्यादा। पेरीनेटल पीरियड के बारे में बात कर लेते हैं। तो पेरीनेटल, नेटल का मतलब होता है डिलीवरी, तो पेरीनेटल मीन्स हो गया around the delivery, peri means around the delivery हो गया, यानी डिलीवरी से पहले से लेकर डिलीवरी के बाद तक का इसमें टाइम आता है। तो डिलीवरी से पहले हम कब से लेंगे, तो 28 वीक पीरियड ऑफ जेस्टेशन से लेके till seven day post delivery, delivery के सात दिन बाद तक का जो टाइम होता है उसी को हम पेरीनेटल पीरियड कहते हैं। ओके, अब देखते हैं period of viability. Viability means alive रहना, जीवित रहना। तो पीरियड ऑफ वायबिलिटी जो है, वायबिलिटी ऑफ फीटस का मतलब होता है इंडिपेंडेंट सर्वाइवल, बेबी खुद से सर्वाइव कर जाए, यानी मदर्स वूम के बाहर भी सर्वाइव कर जाए, फीटस अपने आप सर्वाइव कर सकता है। तो इसमें क्या होगा, हमारे इंडियन जो आर सी एच प्रोग्राम है यह बताता है कि period of gestation after twenty eight week, या फिर कह सकते हैं कि बर्थ वेट अगर किसी बेबी का less than sorry more than one thousand है, या फिर birth length more than thirty five centimetre है, तो उसके बाद से इसको क्या बोलते हैं हम, पीरियड ऑफ वायबिलिटी में रखते हैं।
अब बात करते हैं एबॉर्शन किसे बोलते हैं। तो इंडियन आरसीएच जो प्रोग्राम है उसमें पीरियड ऑफ जेस्टेशन अगर 28 वीक से कम है और वो बच्चा एबॉर्ट करता है तो उसे हम एबॉर्शन बोलते हैं। या फिर बर्थ लेंथ 1000 ग्राम से कम है बर्थ वेट और बर्थ लेंथ 35 सेंटीमीटर से कम है तो उसे उसके बाद एबॉर्ट करता है तो उसे हम एबॉर्शन में रखते हैं। स्टिल बर्थ किसे कहते हैं? तो अगर पीरियड ऑफ जेस्टेशन 28 वीक से ज़्यादा है और बर्थ वेट जो है वो भी 1000 ग्राम से ज़्यादा है, birth length more than 35 centimetre है तो उसे क्या बोलेंगे हम? उसके बाद अगर बेबी की डिलीवरी होती है और बेबी मरा हुआ मिलता है 28 वीक के बाद तो उसे हम बोलते हैं स्टिल बर्थ। ओके, अब देखते हैं सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन। सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन में देखते हैं कि जैसे मिजल्स है, मम्प्स है, रुबेला है और चिकन पॉक्स है, ठीक है। तो ये सारे डिजीजेज जो हैं वो सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन शो करते हैं या नहीं शो करते हैं। ओके, तो measles, mumps, rubella, chicken pox ये सारे क्या है, कॉमन रेस्पिरेटरी disease हैं। तो कॉमन रेस्पिरेटरी डिजीजेज या तो मेल को भी हो सकते हैं, फीमेल को भी हो सकते हैं, तो इसमें कोई भी सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है। ओके, फिर अब देखते हैं हम H one N one malaria dengue. तो एच वन एन वन क्या है, एक वायरल disease है। तो वायरल disease जो है इसमें कोई सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन नहीं होता है। मलेरिया और डेंगू है, इसमें ये दोनों मॉस्किटो की वजह से होते हैं, तो इसमें भी मॉस्किटो तो किसी को भी काट सकता है ना, मेल हो या फीमेल हो, तो ये भी दोनों सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो नहीं शो करते हैं। अब बात करते हैं डायबिटीज़ मेलाइटस की। तो यह बाय बर्थ जो है जेनेटिकली मेल में ज़्यादा होता है, फीमेल के तुलना में सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन का ये अच्छा, इसलिए ये सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन का अच्छा एग्जाम्पल माना जाता है क्योंकि ये बाय बर्थ जेनेटिकली मेल्स में ज़्यादा होता है। अब देखते हैं हाइपरटेंशन। तो हाइपरटेंशन का जो चांस होता है वो फीमेल में रिस्क जो होता है वो फीमेल्स में ज़्यादा होता है। फीमेल हैज़ क्यों ज़्यादा होता है? क्योंकि female has higher life expectancy. ये सोशियो डेमोग्राफिक रीज़न है कि फीमेल को जो है, फीमेल की लाइफ एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेंसी जो है वो मेल से पाँच से आठ, आठ साल ज़्यादा होती है। और सपोज़ आप कैटरेक्ट को ही ले लें तो हाइपरटेंशन जो है या फिर कैटरेक्ट जो है वो लेटर पार्ट में ज़्यादा होती है। मीन्स जब आदमी का 45 ईयर से बाद जाता है, 45, 50, 60 के पार जाता है तो उस टाइम में बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है। और फीमेल जो है मेल से पाँच या आठ साल ज़्यादा ज़िंदा रहती हैं, तो ऑटोमेटिकली कैटरेक्ट या फिर एच टी एन जो है हाइपरटेंशन फीमेल में ज़्यादा मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट हम देखते हैं कोरोनरी हार्ट हार्ट disease. तो इसमें है ना ये मेल में ज़्यादा मिलता है क्योंकि इसका कॉज क्या है, इसका कॉज है अल्कोहल, अल्कोहल या फिर स्मोकिंग करना, ठीक है। तो अल्कोहलिज्म या फिर स्मोकिंग ये दोनों किसमें ज़्यादा कॉमन है, मेल में ज़्यादा कॉमन है, तो इसलिए ऑटोमेटिक ये मेल्स में ज़्यादा होगा। तो ये क्या हो गया, सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन का एक अच्छा एग्जाम्पल हो गया। अब देखते हैं हम एक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट। तो रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट जो है ये मेल्स में ज़्यादा कॉमन है। क्यों मेल्स में ज़्यादा कॉमन है? क्योंकि रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट जो होता है ना, अगर सपोज़ एक आप एग्जांपल ले लें तो रेलवे एक्सीडेंट होता है, उसमें एक हज़ार लोग इंजर्ड होते हैं। अगर आप डाटा एनालिसिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि उसमें seven hundred to eight hundred male मिलेंगे, क्योंकि ज़्यादातर मेल ट्रैवल करते हैं और क्योंकि मेल ज़्यादा ट्रैवल करते हैं, ज़्यादा बाहर होते हैं, इसलिए मेल में रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट ज़्यादा देखने को मिलता है। ओके, पोलियो भी एक वायरल disease है, तो पोलियो भी क्या करता है, सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन नहीं शो करता है। टाइफाइड और कोलेरा कॉमन डायरियल disease हैं, तो ये भी सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन नहीं शो करते हैं। एच I V viral disease है, लेकिन ये फीमेल में ज़्यादा देखने को मिलता है। Seven to ten times more chance of having infection, female में इनके इन्फेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। ओके, अब देखते हैं कुछ कैंसर्स को। तो सबसे पहले आते हैं एक सर्वाइकल कैंसर है। तो क्या सर्वाइकल कैंसर फीमेल में ज़्यादा होगा या मेल में ज़्यादा होगा? तो हम सभी जानते हैं कि सर्वाइकल कैंसर तो मेल में होता ही नहीं है, सर्वाइकल कैंसर जब भी होता है तो फीमेल में होता है। तो cervical cancer is only reported in female, therefore cervical cancer is not distributed in sex. Okay, so that it is not an example of sex distribution. ये सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन का एग्जाम्पल नहीं है। और ये कैसा है, तो सर्वाइकल कैंसर जो है वो एक क्या है, सेक्स रेस्ट्रिक्टेड disease है। और इसी तरह के disease जो है जैसे uterine cancer, fallopian tube cancer, prostate cancer जो कि मेल में होता है प्रोस्टेट कैंसर, ओवेरियन कैंसर जो सिर्फ फीमेल में होता है, बेनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेसिया सिर्फ मेल में ही होता है। तो ये सारे क्या हैं, सेक्स रेस्ट्रिक्टेड disease हैं, क्योंकि ये या तो फीमेल में होते हैं या फिर सिर्फ मेल में होते हैं। ओके, अब देखते हैं ब्रेस्ट कैंसर। तो अगर आप सर्जरी के नॉलेज से कोरिलेट करें तो आपको पता चलेगा कि 99% जो है ब्रेस्ट कैंसर के केसेस फीमेल में होते हैं। मेल में ब्रेस्ट कैंसर के केसेस ओनली वन परसेंट आते हैं, लेकिन वो भी ज़्यादातर कॉम्प्लिकेटेड या फेटल होते हैं, क्योंकि ब्रेस्ट कैंसर फीमेल में ज़्यादा होते हैं, इसीलिए ब्रेस्ट कैंसर सेक्स डिस्ट्रीब्यूशन का एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल माना जा सकता है। अब देखते हैं ओरल कैंसर और लंग कैंसर। तो ये मेल में ज़्यादा होते हैं क्योंकि टोबैको चीविंग जो होता है या टोबैको स्मोकिंग वो मेल में ज़्यादा होता है, और ओरल या लंग कैंसर का सबसे बड़ा रिस्क फैक्टर है टोबैको या स्मोकिंग। ठीक है, इसलिए ये वर्ल्ड वाइड या दुनिया के किसी भी कंट्री में देखें तो ओरल कैंसर या लंग कैंसर जो है वो मेल में ज़्यादा मिलता है। कैटरेक्ट के बारे में मैंने बताया कि एज रिलेटेड है, ओल्ड एज में ज़्यादा होता है और फीमेल में हायर लाइफ एक्सपेक्टेंसी होती है, इसलिए कैटरेक्ट जो है वो फीमेल में ज़्यादा देखने को मिलता है। ओके, थैंक यू. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।